मैं ऐसा पकौड़ी वाला हूँ कि थाईलैंड और सऊदी अरबिया घूम कर आ चुका हूँ। बोल राधा बोल पिक्चर का नाम है, जो कि छठ में आएगा।
अच्छा,
हाँ, मैं उसमें काम कर चुका हूँ।
नमस्कार दोस्तों, तो आज हम लोग आए हैं पकौड़ी की दुकान पे और बहुत लोग पकौड़ी पसंद करते हैं, तो उन सभी व्यापारी भाइयों को नमस्कार जो लोग पकौड़ी खिलाते हैं। तो आज आपको मिलाते हैं शिव जी साहनी से, जो कि पकौड़ी के व्यापारी हैं और पकौड़ी लोगों को खिलाते हैं, बहुत ही टेस्टी। तो चलिए जानते हैं इनसे कि ये कैसे व्यापार करते हैं। नमस्कार भैया, कैसे हैं?
ठीक है भैया, नमस्कार।
ठीक है भैया, ये बताइए कुछ कि ये पकौड़ी का व्यापार कब से आपने शुरू किया?
हमारा पकौड़ी की दुकान 20 सालों से लग रहा है।
20 साल से।
पहले हमारे पिताजी लगाते थे, उसके बाद भैया लगाते थे, उसके बाद हमने चालू किया है।
अच्छा, आपने चालू किया है। तो ये पकौड़ी का व्यापार जो है लोग पसंद करते हैं इसको?
पसंद करते हैं तभी तो कर रहे हैं, नहीं तो नहीं करते।
अच्छा, तो ये अगर कोई ये पकौड़ी का दुकान खोलना चाहे तो किस प्रकार से वो खोल सकता है?
अब उन लोगों को अब ये बताना होगा कि सब कुछ जुटाना होगा, जैसे ठेला हुआ, चूल्हा हुआ, कढ़ाई हुआ, गैस हुआ, हाँ, बर्तन सर्तन सब खरीदना होगा।
अच्छा,
अब जितना में वो खरीद सकते हैं, खरीद कर कर सकते हैं अपना, फिर अपना जो बनाना है वो देख कर बना सकते हैं।
हाँ, लगभग कितना खर्चा आ जाता है कि ये पकौड़ी का दुकान खोलने के लिए?
मुमकिन 30 से 35 हज़ार तक आ सकता है
खर्चा शुरुआती दौर पे।
शुरुआती का। उसके बाद कोई खर्चा नहीं लगेगा, जो अपना रोज बेचेंगे किनेंगे वो सब लगेगा।
अच्छा, तो रोज का आप कितना पूंजी लगाते हैं?
तो 4 से 5 हज़ार का पूंजी लगाते हैं और 7,000 तक ऐसी कर लेते हैं, बिक्री कर लेते हैं।
अच्छा, 7 से 7 हजार तक बिक्री कर लेते।
तो 7,000 कभी 6,500 हुआ।
ये जो व्यापार है इसके लिए कोई कागज वागज भी लगता है, लाइसेंस वाइसेंस?
वही फास्ट फूड का बनाना पड़ता है।
अच्छा, फास्ट फूड का लाइसेंस लगता है।
हाँ, सरकारी विभाग का। हाँ हाँ,
अच्छा भैया, ये जो व्यापार कर रहे हैं तो इसमें लगभग ये जो तेल ओल है, ये किस प्रकार के तेल ओल यूज़ करते हैं आप?
ये अब हम लोग तेल यूज करते हैं।
अच्छा, सरसों यूज़ करते हैं।
हाँ हाँ,
तो ये जो पकौड़ी का व्यापार है तो कब से लग जाते हैं इस काम में आप?
हम तो सुबह
आपकी दिनचर्या क्या है, कुछ बताइए।
से लग जाते हैं लगने के, तो माने बाजार करना, ये करना, सामान तैयार करना।
अच्छा अच्छा,
उसके बाद हम लोग 12-1 बजे से इधर आ जाते हैं, फिर इधर सामान तैयार करते हैं, पानी लग भरते हैं, फिर उसके बाद हम लोग अपना सामान तैयार कर कर लगा कर फिर बेचना शुरू कर देते हैं।
बेचना शुरू करते हैं। तो किस किस प्रकार के पकौड़ी खिलाते हैं लोगों को?
ब्रेड पकौड़ा हुआ, लौकी का पकौड़ा हुआ, बड़ी है और प्याज का पकौड़ा है।
अच्छा,
उसी में कोई आ जाता है तो आलू चाप भी बना देते हैं हम लोग।
ये जो नए व्यापारी हैं अगर ये करेंगे तो पकौड़ी मतलब टेस्ट चाहिए, तो टेस्ट के लिए आप क्या करते हैं?
टेस्ट के लिए वही गरम मसाला, जवाइन मंगरैल, हींग, यही सब डालते हैं हम लोग।
ये जो कस्टमर आते हैं आपके, जो मैं देख रहा हूँ लोग खा भी रहे हैं, तो इनसे बात उत करने का तरीका क्या होना चाहिए?
अब ग्राहक ही बताएंगे ना, क्योंकि ग्राहक हमारे भगवान होते हैं।
अच्छा,
अब ग्राहक से ये सब पूछना पड़ेगा कि ये कैसे बात करते हैं।
नहीं, आप भी मान लीजिए कोई गुस्से ही में आया आपसे कहा पकौड़ी दो।
तो हम लोग नॉर्मल में बात करते हैं, कोई भी हो।
अच्छा,
हाँ, क्योंकि हम लोग का भगवान, कस्टमर भगवान होता है। किसी से हम ज़्यादा गिथी में नहीं बोल सकते हैं ना, क्योंकि दुकान किए हैं।
अच्छा,
हाँ, दुकान पे ये सब नहीं चलता है।
तो ये जो बेसन आप यूज़ करते हैं ये किस प्रकार का होता है? शुद्ध बेसन होता है या कैसा होता है?
बेसन हम लोग शुद्ध बेसन होता है।
शुद्ध बेसन होता है।
हाँ, मार्केट से लाते हैं।
मार्केट से लाते हैं या खुद का? मार्केट से लाते हैं, यानी सब कुछ मार्केट से ले आते
हाँ, सब कुछ मार्केट से लाते हैं।
हैं। तो अगर कोई शुरुआत करे 10,000 से तो क्या कर सकता है?
अगर उसके पास ठेला, गैस, चूल्हा सब कुछ हो तो कर सकता है।
भैया ये जो दुकान लगाए हैं इसका लगाने का जगह कैसा होना चाहिए? मतलब
लगा सिटी में होना चाहिए।
सिटी में होना चाहिए जहाँ।
हाँ, जहाँ आदमी का चहल पहल रहे वहीं दुकान अगर लगाना चाहिए।
तो भैया इतने साल का अनुभव है, तो इतने साल में कैसा उतार चढ़ाव आया, कुछ अनुभव बताइए अपना।
उतार चढ़ाव तो देखिए आता ही जाता रहता है, क्योंकि जिंदगी है, जीना है तो उतार चढ़ाव जरूरी है।
अच्छा,
कभी होता है बिक्री, कभी सही से नहीं होता है। हाँ, तो उसी में थोड़ा होता है। और क्या, ये नहीं है कि खाने पीने लायक नहीं आ जाता है, फिर भी थोड़ा कम बेसी आ जाता है।
तो हाँ, अच्छा, आ जाता है।
हाँ,
भैया आपने पढ़ाई कितना किया हुआ है?
पढ़ाई हम 10वीं पास हैं।
10वीं पास है, मतलब अच्छा है, पढ़ाई भी किया आपने।
हाँ, मैं बचपन में जब मैं प्राइमरी स्कूल में पढ़ता था तो हमारे पिताजी जब लगाते थे तो उस समय में जब स्कूल से 4 बजे छुट्टी होती थी पहले प्राइमरी स्कूल में, उसके बाद हम कपड़ा घर पर गए, कपड़ा बदले, उसके बाद चले आते थे दुकान पे।
अच्छा, हाँ, तो दुकान पे मज़ा आता था आपको?
मज़ा आता था, बहुत मज़ा आता था। कस्टमरों की जब भीड़ लगेगी तो मज़ा आएगा।
अच्छा
हाँ, और उसमें नया नया जोश था।
अच्छा, तो मतलब व्यापार करना शुरू से ही मज़ा आता है।
हाँ,
तो नए व्यापारियों को क्या कहेंगे अंत में, यही पूछूंगा।
नए व्यापारियों को यही मैं कहूँगा कि किसी को भी करना हो, हाँ, तो वो कर सकता है।
हाँ हाँ, अच्छा
हाँ, कहीं भी कर सकता है, लेकिन हाँ सिटी में होना चाहिए, जैसे जहाँ चहल पहल हो।
अच्छा, जहाँ
वहाँ पे। ये नहीं कि जहाँ आप गंगा जी के तीर पर हम पहुँच खोल दिए दुकान, उधर नहीं चलेगा।
सही कह रहे हैं। तो भैया आप बता रहे थे कि आप ऐसे पकौड़ी वाले हैं, हाँ, कि थाईलैंड घूम के आए।
हाँ, मैं ऐसा पकौड़ी वाला हूँ कि थाईलैंड और सऊदी अरबिया घूम कर आ चुका हूँ।
अच्छा, तो यही व्यापार की मदद से आप घूम भी आए।
हाँ, इसी व्यापार की मदद से, दूसरा व्यापार हमारे पास है ही नहीं है, यही व्यापार है हमारे।
अच्छा अच्छा। तो अभी मिलाया आपको शिव जी साहनी से, भैया से, जो कि ये फॉरेन ट्रिप भी कर चुके हैं अपने इस व्यवसाय की मदद से। और काफ़ी भैया हंसमुख रहते हैं, काफ़ी चीज़ शौकीन है, जैसे भोजपुरी पिक्चरों में काम भी कर चुके हैं और बेहतरीन चीज़ें आप दिखा रहे थे, भैया भी दिखा रहे थे अपने फ़ोन में कि खेसारी लाल जैसे बड़े एक्टर्स के साथ काम भी किए हुए हैं और पिक्चर भी किए हुए हैं। क्यों भैया, पिक्चर में भी काम किए हुए हैं?
बोल राधा बोल पिक्चर का नाम है, जो कि छठ में आएगा।
अच्छा
हाँ, मैं उसमें काम कर चुका हूँ।
अच्छा,
हाँ, खेसारी लाल भैया सब के साथ।
अरे वाह। तो देख लीजिए कुछ ऐसा भी व्यवसाय होता है जो कि भैया बहुत ही खुशी खुशी चला रहे हैं और मज़ा ले रहे हैं व्यापार का। तो आप भी इस तरीके का व्यापार कर सकते हैं और व्यापार के साथ साथ ज़िंदगी को आनंद ले सकते हैं।
इंजॉय भी कर सकते हैं।
अरे वाह
कोई आता है तो उससे दो मीठी बोल बोल लीजिए, हंसी मजाक कर लीजिए।
ना भैया, आप तो एकदम कर रहे हैं वैसे ही। <laughs> तो
किसी कोई भी एक हमारे पास एक बच्चा भी आता है, उसको भी हम भैया बोलते हैं।
अच्छा, मतलब भैया का नेचर भी बहुत मस्त है।
70 रुपया है।
तो ये रहा भैया का पूरा business का टूर और आपको करा है। ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ नीचे कमेंट कीजिएगा और इस वीडियो से आपने कुछ सीखा, सीखने को मिला तो चैनल को हमारे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।